गाइस UNDEFEATED सीरीज़ टू में चॉप हमारे ऊपर काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ रहा है। चॉप का ये वाला यूनिट हम सबको मार रहा है, लेकिन आज जो मैं यूनिट्स लेकर आया हूँ ना गाइस, चॉप तेरा वाला यूनिट आज ये मरने वाला है। अरे बस कर दो यार बाबू, मेरा यूनिट बहुत ज़्यादा पावरफुल है यार। चॉप तेरा यूनिट जितना भी पावरफुल है ना, इसका मुँह पहले से टूटा हुआ है और अरमान भाई इसका सर फटा हुआ है यार, इसका मुँह नहीं टूटा हुआ। सिंचन इसके मुँह के दो हिस्से हुए हैं, लेकिन जो भी इसके दो हिस्से हैं ना, मैं इसके चार हिस्से कर दूँगा। मैं तुम लोग थोड़ा सा रिकअप दे देता हूँ। देखो सबसे पहले ये वाला यूनिट था चॉप का, ये वाला यूनिट तो इस सीरीज़ में मारा जा चुका है। उसके बाद SHINCHAN का ये वाला गोल्डन चिकन था, ये गोल्डन चिकन भी बहुत बुरे तरीके से मारा गया। उसके बाद गाइस मैंने इस वाले यूनिट को इंट्रोड्यूस किया था, लेकिन ये वाला यूनिट भी काफ़ी ज़्यादा बुरे तरीके से मारा गया था। और चॉप का जो ये वाला यूनिट है गाइस अभी तक तो टिका हुआ है। आज हम लोग इसको एलिमिनेट करने वाले हैं। तुम लोग मेरा यूनिट देखना, तुम लोगों को बहुत मज़ा आएगा। इन यूनिट्स को ना माइनस कर दे विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। मैं यहाँ पर अपने यूनिट को प्लेस करने वाला हूँ। और अरमान पे पहले मुझे प्लेस करने दो प्लीज़ यार, अरमान पे मेरे पास ही बहुत खतरनाक यूनिट है। SHINCHAN तुम लोग बस करो, अभी ना मुझे प्लेस करने दो। अरे अरमान में मुझे प्लेस तो करने दो, मुझे लगता है अरमान पे मैं ही चॉप को मार दूँगा, लेकिन अगर SHINCHAN तूने चॉप को मार दिया तो फिर तेरे यूनिट को मुझे मारना पड़ेगा। अरे यार हमारे पे मेरे यूनिट को आप मार देना, लेकिन यार हमारे पे चॉप को तो मैं ही मारूँगा। मैं यहाँ पर प्लेस करने लगा हूँ। अच्छा चल ठीक है SHINCHAN, अब तू प्लेस कर दे। ये क्या है, वेट अ मिनट, इसके आसपास ये क्या चीज है यार? अरे रम्मा भाई ये कैसा डिज़ाइन है यार। चॉप मैंने तुझे बोला था ना कि नए स्ट्रक्चर्स होंगे, तो SHINCHAN ने तो वाकई में एक बिल्कुल यूनिक सा स्ट्रक्चर बनाया है, जो कि आगे और पीछे की तरफ़ दो पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर वेपन्स लगे हुए हैं। अब मुझे नहीं पता कि ये वाला यूनिट कितना खतरनाक होगा, लेकिन चलो ठीक है जरा देखते हैं इसको। अरे रब्बा ये तो इसने SCOURGE को अपग्रेड किया यार। अरे हाँ यार हमारे मैंने ना SCOURGE को अपग्रेड किया और हमारे पास SCOURGE का बहुत ज्यादा खतरनाक अपग्रेड ही है। चॉप का ये वाला यूनिट तो पक्का मारा जाएगा। SHINCHAN वैसे तेरा यूनिट तो काफी अच्छा है, लेकिन SHINCHAN क्या तूने इसको खुद अपग्रेड किया क्या? अरे नहीं यार हमारे मैंने इसको अपग्रेड नहीं किया, लेकिन यार हमारे मेरा यूनिट है, मैंने इसको फाइंड किया। ओ अच्छा तूने इसको फाइंड किया, ठीक है एक ही बात है। और चॉप का ये वाला यूनिट भी मेरे ख्याल से चॉप तूने अपग्रेड किया क्या? अरे नहीं यार अमन अपग्रेड तो नहीं किया मैंने, लेकिन यार अमन मैंने इसको फाइंड किया यार अमन इसके अंदर ना मैं हल्के फुल्के अपग्रेड विद टाइम करता रहूँगा। अगर हमारा मुझे लगा कि ये स्ट्रॉन्ग है तो मैं इसको और ज्यादा अपग्रेड करूँगा यार। एनीवे SHINCHAN अगर तूने ये वाला यूनिट पसंद किया है तो हम लोग इसको टेस्ट कर लेते हैं। मैं जरा इसको देख लेता हूँ कि यहाँ पर और कौन कौन से इसने अपग्रेड्स किए हैं। वैसे इसका स्ट्रक्चर मुझे यूनिक लगा है, तो हम लोग इसको यूटिलाइज कर सकते हैं अपने यूनिट्स के ऊपर। ओके अभी के लिए देख लेते हैं, यहाँ पर लाइटनिंग गन्स दो लगी हुई है और यहाँ पर अच्छा नहीं भाई ये तो टोटली डिफरेंट हैंड है और ये वाला हैंड टोटली डिफरेंट है और इसका ये वाला हैंड देखो अपग्रेड हुआ हुआ है। लेकिन SHINCHAN तू उस तक पहुँच सकेगा? अरे हमारे पास सब कुछ हो जाएगा, फिक्र मत करो। ओके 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 हम लोग बैनर को शुरू करते हैं। वैसे यहाँ पर SHINCHAN ये क्या बात है, यहाँ पर सिर्फ एक स्ट्रक्चर है और ये तीन जगह खाली क्यों है? अरे यार हमारे उसके पीछे भी एक सीक्रेट है और हमारे मेरा ये वाला यूनिट हवा में उड़ेगा भी। अच्छा ये हवा में उड़ेगा क्या? लेकिन तूने इसकी बैलेंसिंग ठीक की है क्या? अरे हमारे अभी के लिए तो इतनी बैलेंसिंग अच्छी नहीं है, लेकिन यार हमारे फिक्र मत करो, आप बैटल को शुरू करो, चॉप के यूनिट को हम लोग मार देंगे। ओके मैंने बैटल को शुरू कर दिया है और SHINCHAN और चॉप के यूनिट्स एक दूसरे के आसपास आ रहे हैं और चॉप पागल हो चुका है। चॉप ये तो क्या कर रहा है? अरे हमारे मरने के लिए तैयार हो रहा है। ओ भाई साहब का ये काफी अच्छा अटैक था और SHINCHAN का SCOURGE लिटरली हवा में उड़ रहा है। भाई SHINCHAN तूने ना UNDEFEATED सीरीज के अंदर जान दे दी है, क्योंकि क्या करंट निकल रहा है यार भाई, ये वाला यूनिट काफी यूनिक है। अरे बाबा ये क्या चक्कर है, ये मर क्यों नहीं रहा यार? जब तो तूने क्या समझा? अरे भाई साहब गाइस मुझे पता था चॉप की गाड़ी जब इसके ऊपर गिरेगी तब ये शिनचैन का स्कर्ज मारा जाएगा। अरे यार भाई स्कर्ज तो बहुत अच्छा था, मानना पड़ेगा गाइस गेम के अंदर आहिस्ता आहिस्ता खतरनाक यूनिट्स आते जा रहे हैं। हम लोग बैटल को एक और दफा शुरू करते हैं। ये हुआ क्या था शुरू शुरू में? शुरू शुरू में मेरे ख्याल से ये लोग दोनों के दोनों अपनी रेंज से आउट हैं, लेकिन इन लोगों ने एक दूसरे को देख लिया और स्कर्ज पे चॉप चॉप भाई तेरा यूनिट अगर नीचे गिर गया ना मैं लिटरली इसको एलिमिनेट कर दूंगा। अरे बाबा इसको एलिमिनेट मत करना यार, ये मार रहा है शिनचैन का यूनिट को देख लो यार। हाँ अभी के लिए तो भाई ये ना तमाशा लगा हुआ है, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। चॉप का यूनिट यहाँ पर नीचे गिर चुका है। अरे इस दफा यार हमारे पक्का मरेगा, मैं ना नीचे की तरफ गिरने ही नहीं वाला। नहीं भाई उसने तुझे नीचे गिरा दिया और ये बच गया दोबारा शिनचैन, लेकिन मेरे ख्याल से अब नहीं बचेगा। ओके और चॉप नीचे गिर गया, वेट अ मिनट, चॉप नीचे गिर गया। अरे बाबा शिनचैन भी नीचे गिरेगा यार। नहीं चॉप ये देख शिनचैन का यूनिट हवा में उड़ने लग चुका है। अरे मेरा यूनिट कभी भी नीचे नहीं गिरेगा यार, हमारे भाई ये तो हवा में उड़ते हो। देखो यार हमारे क्या मस्त बैलेंसिंग है। हेल्थ देखता हूँ, अरे भाई शिनचैन तेरी हेल्थ बहुत कम है। अच्छा अब ना मुझे डिसाइड करना है कि कौन जीता कौन हारा। एक बैटल शिनचैन जीता था और एक बैटल चॉप जीता है। हम लोग ना हेल्थ बार ऑन करते हैं ताकि हम लोग किसी के साथ भी अनफेयर एटीट्यूड ना रखें और किसी को भी डिस्क्रिमिनेट ना करें। ये चॉप की हेल्थ है और वो शिनचैन की हेल्थ है। अरे भाई जल्दी से डिसाइड कर लो, वैसे भी यार मैंने अपने यूनिट को प्लेस करना है। ओके गाइस अब हम लोग हेल्थ को भी देखेंगे। अरे देख लो यार हमारे हेल्थ को भी देख लो, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यार हमारे चॉप यहाँ पर पक्का एलिमिनेट होगा। ओके शिनचैन तूने चॉप के यूनिट को काफी ज्यादा रॉकेट्स मारे। भाई चॉप नीचे गिरने वाला था। चॉप तेरे यूनिट का ना एक बहुत बड़ा मसला है, वो ये है कि यार ये ना नीचे गिर जाता है। ओ ये क्या हुआ भाई, ये देखो चॉप ने शिनचैन को नीचे गिराने की कोशिश की और चॉप चाह रहा है कि शिनचैन नीचे की तरफ आ जाए ताकि वो उसको प्रेस कर सके। अरे हमारे इस दफा तो चॉप एलिमिनेट होगा यार। हाँ भाई इसकी बैलेंसिंग का बहुत मसला है चॉप। अरे भाई यूनिट ये मेरे ऊपर गिर रहा है, लेकिन मैं तो इनकी हेल्थ पे फोकस कर रहा हूँ, तुम लोग भी गाइस इनकी हेल्थ पे फोकस करो। और ये मेरे ख्याल से शिनचैन को मैनिपुलेट कर रहा है और ये यहाँ पर चॉप नीचे गिर गया। अरे यार हमारे चॉप तो यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। भाई शिनचैन सही कह रहा है, मुझे चॉप को यहीं पर एलिमिनेट करना पड़ेगा। अरे ये क्या बात थी यार, हमारे दो बैटल शिनचैन जीत गया यार। हाँ चॉप दो बैटल शिनचैन जीता है। देख भाई चॉप मैं मानता हूँ कि तेरे यूनिट की हेल्थ ज्यादा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तेरा यूनिट ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। To be on a fair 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 side guys हम लोग एक और बैटल कर लेते हैं। अरे ये क्या बात यार, हमारे मैंने चॉप को दो दफा मारा, आपको एक और बैटल नहीं करनी चाहिए। शिनचैन एक और बैटल कर लेते हैं ताकि यार भाई किसी को भी प्रॉब्लम ना हो। देखो गाइस ये UNDEFEATED सीरीज है ना, और मैं नहीं चाहता कि यार हमारी सीरीज के अंदर चीटिंग वगैरह हो जाए या फिर कुछ गलत हो जाए। ओ भाई ये देखो यहाँ पर तो चॉप शिनचैन मारा जा चुका है। अरे ये क्या बात यार, हमारे भाई चॉप ने तो इस दफा मुझे एक सेकंड के अंदर मार दिया। हाँ यार भाई मैं कैसे डिसाइड करूं कि कौन जीता। अरे देखो यार हमारे भाई मैं आपको बता दूं, देखो चॉप का यूनिट ज्यादा स्ट्रॉन्ग है मुझे पता है, लेकिन यार हमारे इसकी बैलेंसिंग तो बहुत गंदी है ना यार। शिनचैन स्ट्रॉन्ग तो है ना भाई, मुझे लग रहा है कि मैं ऐसे इतने स्ट्रॉन्ग यूनिट को डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकता।
आखिरी एक और बैटल कर लेते हैं। अरे बस कर दो यार अमान पे आप तो हम लोगों ने चार बैटल कर ली सिंचन देख पाँच बैटल कर लेंगे, जो तीन जीता ना वही विनर होगा। चॉप यहाँ पर दो बैटल जीत चुका है और दो तू जीत चुका है। तो यहाँ पर आखिरी बैटल जो है ना वो बस हम लोग को डिसाइड करने में बहुत हेल्प करेगा। अब इस बैटल का जो भी विनर है वही विनर है। अब मैं नहीं देखूँगा कि सिंचन की हेल्थ ज्यादा थी या चॉप की हेल्थ ज्यादा थी, जो भी विनर है बस फिर वही विनर है। देखो मैं चॉप की यूनिट को डिस्क्वालीफाई इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि इसकी बैलेंसिंग बहुत गंदी है, ये कभी भी नीचे गिर सकता है। अरे लेकिन अब मेरा अटैक तो बहुत ज्यादा पावरफुल है ना यार। हाँ अटैक बहुत ज्यादा पावरफुल है, मानना पड़ेगा। चॉप का अटैक नो डाउट वाकई में तेज है, सिंचन का अटैक इतना तेज नहीं है, लेकिन सिंचन की बैलेंसिंग बहुत अच्छी है और UNDEFEATED यूनिट के अंदर बैलेंसिंग तो अच्छी होनी चाहिए ना यार। अभी के लिए यार अमान पे इसको आप टेस्ट तो करो ना, अभी जो विनर होगा वही विनर होगा यार। ओके चलो ठीक है गाइस, अभी हम लोग दोबारा से आखिरी बैटल करने वाले हैं, देखते हैं कि कौन विनर है और कौन लूजर है। इस दफा हमें सब कुछ पता चल जाएगा यार। हाँ चॉप इस दफा सब कुछ पता चल जाएगा कि कौन विनर है कौन लूजर है। भाई चॉप तू नीचे की तरफ गिरने वाला था, सिंचन तू ना नीचे की तरफ ना होना, अगर तू एक दफा भी नीचे हो गया, अरे चॉप ये देख सिंचन वापस से नीचे और अब बच गया। नहीं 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 नहीं, नहीं भाई नीचे की तरफ गिरेगा तो सिंचन, अरे यार सिंचन मारा गया। गाइस सिंचन का यूनिट स्ट्रॉन्ग नहीं है तो मुझे सिंचन को ही एलिमिनेट करना पड़ेगा। अरे हाँ यार हमारे मुझे आ रहा है, ये देखो चॉप भी यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। लेकिन भाई ये क्या मेरा दिमाग खराब हो रहा है यार, ये दोनों यूनिट बिल्कुल बराबर बराबर है यार। बल्कि तुम्हें पता है गाइस बराबर नहीं है, ये चॉप का यूनिट पूरा का पूरा गेम खराब कर रहा है। अरे वैसे यार अमान भाई आप मुझसे पूछो यार, मैं बता दो यार अमान भाई मेरा यूनिट ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, मानना पड़ेगा कि यार अमान भाई चॉप का यूनिट ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। हाँ सिंचन मानना पड़ेगा चॉप का यूनिट ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, बस इसकी बैलेंसिंग खराब है। अरे फिक्र मत करो यार अमान भाई, हम लोग इसको एलिमिनेट कर देंगे, आप मेरे वाले यूनिट को माइनस कर दो। चलो ठीक है, अगर सिंचन कह रहा है कि मेरे यूनिट को माइनस करो तो हम लोग को माइनस करना पड़ेगा। अभी तक गाइस UNDEFEATED यूनिट चॉप का ये वाला अजीब सा जाइंट है, लेकिन यार अमान भाई मेरे पास एक और यूनिट है, मैं उसको ट्राई करना चाहता हूँ। सिंचन अब मुझे भी तो प्लेस करने दो यार। अरे देखो यार अमान भाई आपने मेरे यूनिट को माइनस किया, अभी मुझे प्लेस करने दो यार। अमान भाई मेरा ये वाला यूनिट बहुत ज्यादा खतरनाक है और मैंने इसको यार अमान भाई बड़ी मुश्किल से अपनी टीम में किया यार, मुझे इसको टेस्ट करने दो। वैसे ये खतरनाक तो बहुत ज्यादा है, लेकिन मुझे इसके अंदर कोई भी वेपन टू दिख नहीं रहा। तो सिंचन तुझे लगता है कि तू इसके साथ खेलना चाहता है? और हाँ यार अमान भाई अभी के अभी बैटल को शुरू करो, मैं इसको एलिमिनेट कर दूंगा। सिंचन मैं तो कहता हूँ कि यहाँ पर ना थोड़े से वेपन टू वगैरह प्लेस कर दे, उसके बाद बैटल को शुरू कर। अगर ऐसी बैटल को शुरू किया तो मेरे ख्याल से तेरा यूनिट मारा जाएगा। अरे अमर भाई आप सिंचन को सजेशन मत दो यार अमर भाई, ये गलत बात है यार, आपने मुझे कोई भी सजेशन नहीं दी यार। हाँ वैसे चलो ठीक है, मैं कुछ नहीं बोल रहा, बस एक बात करूंगा सिंचन, तेरा यूनिट का डिजाइन तो मुझे बहुत पसंद आया, लेकिन सिंचन अगर तूने इसको यूज करना ही है तो इसके ऊपर थोड़े से वेपन टू तो प्लेस कर दे यार, पागल है क्या तू? देख सिंचन तू यहाँ पर काफी वेपन टू प्लेस कर सकता है यार। वैसे यार अमर भाई आप बात तो सही कर रहे हो, सिंचन काफी यहाँ पर वेपन टू प्लेस कर सकते, लेकिन इस पागल को पता ही नहीं यार। अरे फिक्र मत करो, बैटल को शुरू करो। चलो ठीक है बैटल को शुरू करते हैं। ये आ रहा है चॉप का यूनिट और सिंचन का यूनिट, मेरा ख्याल है यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। I knew it guys, SHINCHAN का यूनिट यहाँ पे एलिमिनेट हो गया और चॉप के यूनिट ने सिंचन की यूनिट को हवा में उठा के फेंक दिया। सिंचन मैं तुझे बोला था, ये देखो दोबारा ये भी नीचे गिर रहा है, मतलब भाई ये चॉप का यूनिट काफी टाइम तक टिकने नहीं वाला, एक कोई अच्छा यूनिट स्ट्रॉन्ग आ गया ना, भाई चॉप तेरा यूनिट पिटने वाला है। वैसे हमारे मानना पड़ेगा यार, मेरा यूनिट मरने से पहले बहुतों को मार चुका है यार। हाँ भाई चॉप तेरा अजीब सा जाइंट यूनिट कितना शॉकिंग है कि भाई मरने से पहले कितनों को पेल रहा है। और यार अमान में मेरा तो ये वाला यूनिट भी एलिमिनेट हो गया यार। को अमान में मुझे ना यहाँ पर वेपन टू प्लेस करने दो। लेकिन सिंचन अभी के लिए तो क्या वेपन टू प्लेस कर रहा है, तुझे पहले प्लेस करने चाहिए थे। अरे कुछ नहीं होता यार अमान मुझे यहाँ पे प्लेस करने तो लेकिन यार अमान भाई इन वेपन के अंदर तो UNDEFEATED फार्मूला है ही नहीं। मैं यार अमान में वो बाद में UNDEFEATED फार्मूला इनके अंदर डाल दूंगा, फिर देखना है अमान में मेरा ये वाला यूनिट काफी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। चलो ठीक है, एक दफा दोबारा बैटल को शुरू करते हैं। Let's see कि इस दफा SHINCHAN मार पाता है चॉप के यूनिट को कि नहीं। काफी ज्यादा वेपन्स लगा दिए हैं और गेम की ऐसी की तैसी इन लोगों ने कर दी है। ये अटैक किया, लेकिन मुझे लग रहा है कि वेपन इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है कि चॉप के यूनिट को एलिमिनेट कर दें। और यहाँ पर SHINCHAN का यूनिट गया दोबारा से नीचे की तरफ, और SHINCHAN तो मरते मरते चॉप को भी यहाँ पे एलिमिनेट कर देगा। और हाँ यार अमान में देखो चॉप भी यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। हाँ चॉप भी यहाँ पर एलिमिनेट हो गया। चॉप भाई मैं तुझे एक बात बताऊं, तेरा यूनिट ना लिटरली डिस्क्वालीफाई करना पड़ेगा, क्योंकि तेरा यूनिट औरों को तो मार रहा, साला खुद भी मर रहा है यार। अरे अमान भाई ऐसे डिस्क्वालीफाई आप नहीं कर सकते यार। गाइस तुम लोग क्या कहते हो, इसको डिस्क्वालीफाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मतलब ये मारता तो है यूनिट्स को, I know, लेकिन साथ में खुद भी नीचे गिर जाता है। मतलब ये तो ऐसा हो रहा है कि हम तो मरेंगे सनम तुझे साथ लेकर मरेंगे। अरे अमान भाई यार सनम को साथ लेकर मरे या खुद मरे, लेकिन मार तो रहा है ना यार। अमान भाई ऐसी बातें मत करो यार। अरे हाँ यार अमान भाई इसको डिस्क्वालीफाई करो, पागल सा यूनिट है यार अमान भाई, इतना अजीब सा यूनिट मैंने आज तक नहीं देखा। जब पहली UNDEFEATED सीरीज में तू मेगा हाइड्रा लेकर आया था इतना स्ट्रॉन्ग खतरनाक, और दूसरी सीरीज में तू ऐसा यूनिट लेकर आ चुका है कि यार मुझे समझ नहीं आ रही कि मुझे इसको डिस्क्वालीफाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और SHINCHAN आज भी ना तुम लोगों के चक्करों में मेरा यूनिट मैं प्लेस नहीं कर सका और वीडियो इतना लंबा कर दिया तुम लोगों ने। अरे सॉरी सॉरी यार हमारे पास नेक्स्ट ना आप पक्का प्लेस कर लेना। हाँ नेक्स्ट मैं प्लेस करूंगा। और गाइस तुम लोग मेरा यूनिट देख के ना पागल हो जाओगे, क्या मस्त यूनिट मैंने अपनी टीम में डाला है। और बस ये SHINCHAN और चॉप के चक्करों में ना भाई नेक्स्ट टाइम SHINCHAN तुझे तो यूनिट प्लेस करने नहीं दूंगा मैं। गाइस अभी तक तो हम लोगों ने इसको रखा हुआ है, इसको मैंने अभी तक तो डिस्क्वालीफाई नहीं किया। कमेंट करके तुम लोग जरूर बताना। मिलता तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में अपने यूनिट के साथ। और SHINCHAN और चॉप किसी का यूनिट में प्लेस करने नहीं दूंगा इनको, सिर्फ और सिर्फ पहले मैं यूनिट प्लेस करूंगा, उसके बाद ये लोग प्लेस करेंगे। अभी के लिए बाय बाय।